अब ये क्या है आपका, ये है आपका basophils. Basophils का भी साइज यहाँ पर देखिए ऑलमोस्ट उतना ही है, ट्वेल्व टू फिफ्टीन। अब इसमें कितने लोब्स होते हैं, इसमें भी डबल लोब्स होते हैं, ये देखिए एक लोब दो लोब, बट इसका अप्रॉक्स जो शेप होता है ना वो थोड़ा एस शेप का होता है, ऐसे थोड़ा एस शेप का होता है, ठीक, ऐसे टाइप का, ठीक, तो ऐसा होता है। और इसमें जो आपके साइटोप्लाज्म होते हैं, साइटोप्लाज्म में जो साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स होते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, फाइन नहीं होते हैं, थोड़े से बड़े साइज़ के होते हैं, कोर्स होते हैं, ठीक है, थोड़े बड़े होते हैं, ठीक। और ये जो <clears throat> ग्रेन्यूल्स होते हैं, जब भी आप इसे स्टेन करते हैं basophils को, तो ये किस कलर के ले लेते हैं स्टेन अपना, ये देखिए यहाँ पे लिखा है स्टेन किस कलर के ले लेते हैं, डीप पर्पलिश ब्लू से ले करके पर्पलिश रेड। जब भी आप बेसोफिल को स्टेन करते हैं तो जो साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स होते हैं वो किस कलर में कन्वर्ट हो जाते हैं, डीप पर्पलिश ब्लू से लेकर के या तो इस कलर के दिखेंगे या पर्पलिश रेड कलर के दिखेंगे ऐसे, ठीक है। और जो इसके ग्रेन्यूल्स होते हैं वो पूरे भर में स्प्रेड नहीं होते हैं, मतलब एक जगह एक ज़्यादातर एक जगह ही इकट्ठा होते हैं ऐसे, ज़्यादातर एक जगह एक जगह एक जगह एक जगह एक जगह भरे पड़े इकट्ठा रहते हैं, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अब ये जो स्टेन होता है ये किसके थ्रू स्टेन होता है, बेसिक डाई के थ्रू। बेसिक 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 से क्या रिजेंबल कर रहा है, बेसोफिलिक, ठीक है। तो ये जो स्टेन होता है बेसिक डाई से स्टेन होता है, स्नोफिल आपका एसिडिक डाई से स्टेन होता है, ठीक है। तो ये आपकी मॉर्फोलॉजी है किसकी, basophils की।